Morning J&K.
नुमूदे सुबह से शब की वो तीरगी तो गई, नमूदे सुबह से शब की वो तीरगी तो गई, ये और बात कि सूरज में तमाज़त कम है। आप सभी दोस्तों का इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम Good Morning J&K के एक और ताज़ा शुमारे में हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। और आज भी हमारे मुहिब देखने वालों के लिए, नाजरीन के लिए, पुरखुलूस लोगों के लिए यही दुआ कि आप लोग जहाँ कहीं भी रहें खुश खुर्रम रहें, बसेहत सलामत रहें, बखैर आफ़ियत रहें और ज़िंदगी के मामलात में रवां दवां रहें। नाज़रीन मोहतरम, इस प्रोग्राम के मामलात को आगे बढ़ाने के लिए आज दो मेज़बान आपके साथ रहेंगे। मैं रहूँगा काजी मोहम्मद अमार और मेरे साथ रहेंगे माजिदुल खैर नंदा। अस्सलाम वालेकुम माजिद, क्या हाल चाल है?
अस्सलाम वालेकुम अमर भाई, अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं?
आप ठीक हैं? खैरियत से हैं?
अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का एहसान है।
आज आप all the way from Anantnag आए सुबह सुबह, तो बताएं मौसम के क्या हाल चाल हैं?
जी। आ, पहले नाजरीन आप सबको मेरा भी प्यार और खुलूस भरा आदाब, अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। जी अमर भाई, आ, बहुत ठंड थी और बहुत धुंध भी थी।
जी, वो तो आपके पहनावे से ही दिख रहा है।
हाँ, बहुत धुंध भी थी। और मैं नाजरीन को ये बता दूं कि अगर आप सफ़र के लिए निकल रहे हैं तो बड़ा एहतियात और ध्यान से चलाएं, क्योंकि पूरी मेरे ख्याल से हाईवे पे जो भी गाड़ियाँ चल रही थी सभी ने लाइट्स ऑन करके रखी थी, क्योंकि बिल्कुल पूरा धुंध पड़ा था और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था।
जी। जी। बिल्कुल, ये जो हाईवे का ये पैसेज है वहाँ पे अक्सर हम देखते हैं अवंतीपोरा, पामपोर और वो जो आगे मज़ाफ़ाती इलाके हैं वहाँ पे धुंध और कोहरा सा हो, जमा होता है, तो इसलिए ड्राइव करते वक्त बहुत एहतियात बरतें और जहाँ पे लाइट्स का इस्तेमाल करना है लाइट्स का इस्तेमाल करें।
हम्म, सही, बहुत, हम्म,
अच्छा माजिद, आपको पता है एक ख्वाब था मेरा बचपन से कि आ, कुछ ऐसा हो जाए कि मंडे को छुट्टी मिल जाए, ठीक है।
अच्छा, क्या?
<laughs> आज एक नए हफ्ते का आगाज़ है, मंडे है आज ژंद्रवार, मगर दो छुट्टी हुंद।
हम्म, अच्छा। <laughs>
आज यह हफ़्ते मुलाजिमन खतर बोनंजा यथ हफ्तस मज ज़ त्रे छुट्टी तो यह आसान सारनी ख्वाहिश कि वर्किंग डे दो मिल हा कुन सात छुट्टी, बाकी यम कामि आसान तिम अंजराहो।
अच्छा। हम्म।
आज महानवमी हुंद खास त्योहार, खास दो तो सानि तरफ़ Good Morning J&K कि पूरे टीम की तरफ़ सारनी वुचन वालन अमि दोहच मुबारकबाद। तो यिथ कन मे वोनमो वारियाह कामि आसान अडलिचे रोजान तो यम कह दो मिलान छुट्टी हिंद यथ मज यम कामि अस पाए तकमीलस वातनावान।
हम्म। सही वातनावान।
तो क्या वनान अख प्रोग्राम की मुनासबत युस डिस्कशन यथ मज गेस्ट मुतारिफ कर तुलो। अल्लाह ताला ने हम सबको आप देखिए कि मुख्तलिफ़ सलाहियतों से नवाजा है।
बिल्कुल।
हर को एक इंसान जो है मुख्तलिफ़ सेट ऑफ एबिलिटीज़ के साथ पैदा होता है।
हम्म। सही।
लेकिन एक जो आज के दौर में एक बात, एक जहनीत उभर के सामने आ रही है, वो है तकाबुल की, वो है कंपटीशन की, मुकाबला करने की।
हम्म बिल्कुल वारियाह स्ट्रॉन्ग।
लेकिन जो माहिर तालीम हैं, जो एजुकेशनिस्ट्स हैं, वो ये कहते हैं कि competition is is the hallmark of animals, humans are born for collaboration.
hmm बिल्कुल साथ में शफ़क़त।
तो ये जो इश्तराक का जज्बा है ना, ये अगर हम में पैदा हो जाए तो बहुत सारे काम जो हैं बहुत खुश असलूबी से अंजाम पाएंगे।
हम्म
लेकिन हम एक दूसरे को पीछे छोड़ने की रेस में लगे हुए हैं। हम ये नहीं समझ पा रहे हैं, हमें इस बात का एहसास नहीं हो रहा कि जो हम में खूबियाँ हैं, जो हम में सलाहियतें हैं, हम उसको कैसे निखार सकें। अब यही कंपटीशन का जज्बा जो है ये हमारे तलबा में, तालिब इल्मों में भी, भी फिर हम इन्फ्यूज़ कर देते हैं। वहाँ ये स्पिरिट रहता है कंपटीशन का कि हमें दूसरे को पीछे छोड़ना है, लेकिन असल जो स्पिरिट है कंपटीशन का वो ये है कि मैं अपना बेस्ट दूंगा, इस कोशिश में कोई पीछे होता है तो होता है, लेकिन मकसद ये है कि मैं खुद को आगे बढ़ाऊं, मैं खुद मेहनत करूं, लगन से काम करूं और आगे बढ़ूं।
हम्म साथ लेके चलना है। हम्म
लेकिन ये जज्बा मुझे नहीं लगता कि आज तलबा में
नहीं है। और इस वजह से अमर भाई की जहालत ज़्यादा है, इल्म होने के बावजूद भी जहालत है। और जहालत इस वजह से परवान चल रही है कि आज जब हम इल्म हासिल भी करते हैं इसलिए करते हैं कि हम गुफ्तगू को जीतना चाहते हैं।
जी
आप देखोगे अक्सर और बेशतर लोग किताबें रोब झाड़ने के लिए पढ़ने लगते हैं, और आप अगर सवाल करते हो तो खुद को शायद ज़्यादा ज़हीन और अक्लमंद साबित करने के लिए करते हैं।
डिबेट्स को जीतना चाहते हैं, हाँ, किसी को नीचे दिखाने के लिए। <laughs> जी सही बात।
तो मेरे ख्याल से जो इल्म को हासिल करने की जद्दोजहद है उसके पीछे जो मकसद है वो कहीं रह गया है।
हम्म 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 बिल्कुल सही बात है। और यहीं पे रोल बनता है हमारे टीचर्स का, हमारे वालिदैन का, ताकि वो सही अंदाज से बच्चों की काउंसलिंग करें, उस उनमें उनमें तकाबुल और तनफ़ुर का जज्बा न पैदा हो जाए।
हम्म बिल्कुल सब बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हम्म
क्योंकि फिर जब ये चीज़ें मैनिफेस्ट होती हैं ना, तो फिर आप देखते हैं कि एग्रेसिव बन जाता है एक इंडिविजुअल, और वो फिर समाज पे उसका बहुत ही मनफी असर पड़ जाता है।
बिल्कुल मैं असर आ जाता है। सही बिल्कुल।
तो ये तो कुछ बातें थी कि जिस हवाले से हम आज प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। जितने भी वालिदैन हमें देख रहे हैं, जितने भी असातिज़ा देख रहे हैं, स्टूडेंट्स देख रहे हैं, जो अपने करियर्स के लिए बहुत ही हसास हैं, संजीदा है, वो आज के प्रोग्राम को बहुत गौर से देखें।
हम्म।
बहुत ही मानी खेज़ और नसीहत आमोज़ बातें होने वाली है, लेकिन उससे कबल चूँकि हम मौसम वगैरह जी।
हाँ, चंद मालूमात हैं जी। नाज़रीन, हम आप तक मौसम और ट्रैफिक के हवाले से अपडेट्स पहुंचाते हैं। आज जो महकमा मौसमियात से पेशन गोई है, कहीं कहीं पे हल्की फुल्की बारिशें हो सकती हैं और दर्जा हरारत के हवाले से आज Srinagar में ज़्यादा से ज़्यादा उन्नीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है और कल रात का कम से कम दर्जा हरारत आठ डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। और Jammu में जो दर्जा हरारत है ज़्यादा से ज़्यादा अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस और कम से कम सत्रह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। हाईवे के हवाले से आपको बता दें, कल नेशनल हाईवे पर ड्राई डे था, हाईवे बंद थी, मुख्तलिफ मुकामात पर मेंटेनेंस का काम चल रहा था। आज Srinagar Jammu हाईवे को आमदरफ्त के लिए खोल दिया गया है, गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी। एसएसजी रोड पर भी छोटी बड़ी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी। मुगल रोड जो कल शाम का जो अपडेट था वो बंद था, वहाँ पे बर्फ़ पड़ी थी, लेकिन आज जो ट्रैफिक कंट्रोल से इतला मिली है कि अगर आज दिन में बर्फ़ नहीं हुई उस पर भी छोटी बड़ी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी।
जी। हम्म।
और जो गुजारिशात ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से हैं कि सफ़र के लिए अगर आप निकले तो मेहरबानी करके दिन में ही सफ़र के लिए निकलने की कोशिश करें, क्योंकि रात में वो मवेशियों और चरागाहों की वो नकल हरकत का सिलसिला आज चल रहा है, तो लिहाजा आप ध्यान रखें और लेन डिसिप्लिन, लेन में चलने की कोशिश करें, क्योंकि अभी भी हाईवे पे बहुत सारी स्टैंडर्ड व्हीकल्स हैं।
जी। सही बात।
और दीगर मालूमात के लिए, अपडेट्स के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के सोशल मीडिया साइट पर भी जाके चेक कर सकते हो, या जो नंबरात आपके स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे थे या सोशल मीडिया पर भी इनके नंबर आते, उन पर राबिता कायम करें, अपडेट लेकर ही सफ़र के लिए रवाना हो। जी
बहुत बहुत शुक्रिया माजिद। और जैसा कि आपने कहा कि लेन ड्राइविंग फॉलो करें और वैसे ही अहकामात हैं। मैं अभी सुर्खियाँ सुर्खियों का इंतखाब कर रहा था तो वहाँ पे आ, लिखा हुआ था, एक सुर्खी शाया हुई थी आ, कि ये जो मुग़ल रोड है वहाँ पे चूँकि रोड बंद हो जाता है इसलिए कुछ आने वाले चौबीस घंटों के लिए पेशनगोई भी ऐसी है कि बर्फ़ बारां के इम्कानात हैं, तो अगर मजबूरी नहीं है तो ट्रैवल करने से इज्तनाब ही करें।
हम्म। हाँ। हम्म।
और ये जो मैं कह रहा था कि ये मनफी ज़हनियत और ये एग्रेशन जब मैनिफेस्ट होता है तो इसका हम अक्स अपनी सड़कों पे भी देखते हैं। आप देखिए कितनी रोड रेजेस होती हैं, यिथै थोड़ा बहुत टास यी या यिथै कह ज़ीर लगे पे वुचो तिम डिस्प्यूट्स कित कन सॉल्व करान।
हम्म।
इसलिए अगर अस ज़ी शऊर कौम अगर अस बाशऊर सोफिस्टिकेटेड शाइस्त शाइस्तगी हुंद तकाज़ योहै कि अगर सड़कि पे कंस त गलती गि पे तमि सबब कह नुकसान गि सह करो अस एमिकेबली सॉल्व। अत पन कवानीन, ट्रैफिक पुलिस आसान हर कुन जाए तैनात, तिमन करो इतला, पे करन तिम एमिकेबली सह डिस्प्यूट सॉल्व।
हम्म, सही।
बेय ये लीगल एक्शन आस निन तत निमो लीगल एक्शन त, मगर पान करो न तिस मुदाखलत कह यस जन शाइस्तगी हिंद दायरे नबर आस।
बिल्कुल। सही।
नाज़रीन मोहतरम, यम आस कह गुजारिशात यम हर दह पे अस तोह ताम वातनावान। प्रोग्रामुक दसलाब आगाज़ करान कशर बत सत। आज शाजिया बशीर जी ने आवाज़ मज अख खूबसूरत सॉन्ग क्यू इन करित। वलियो वुचो तो बोजो यह खूबसूरत नगम, तम पे करो पन्निस मोअज़्ज़ज़ मेहमानस सत मुलाकात। तुम रूज़िव वुचान programme Good Morning J&K।
ژٕ تہِ آرزوٗ میونُے، مےٚ تہِ اِنتظار چونُے۔ ژٕ تہِ آرزوٗ میونُے، مےٚ تہِ اِنتظار چونُے۔ ژٕ تہِ بے قرار دِل ساکھ، مےٚ تہِ باسان چونُے۔ ژٕ تہِ آرزوٗ میونُے، مےٚ تہِ اِنتظار چونُے۔ وٕچھہن بہٕ وارٕ پٲٹھۍ، ژَلہِ ہیم حُباب سورُے۔ وٕچھہن بہٕ وارٕ پٲٹھۍ، ژَلہِ ہم حُباب سورُے۔ کرہے بہٕ مال پوشن، سرہا بہار چونُے۔ کرہے بہٕ مال پوشن، سرہا بہار چونُے۔ ژٕ تہِ بے قرار دِل ساکھ، مےٚ تہِ باسان چونُے۔ ژٕ تہِ آرزوٗ میونُے، مےٚ تہِ اِنتظار چونُے۔ سمکھُن چون تَے میون कोर क्रोट कोत समय समकुन चोन तै म्योन कोर क्रोट कोत समयन रोजुन यछान बसस खदमत गुजार चोनी। रोजुन यछान बसस खदमत गुजार चोनी। ژےٚ बेकरार दिल साख मे تہِ बसमार चोनी। ژےٚ تہِ आरज़ूए म्योने मे تہِ इंतज़ार चोनी। कन ؤنِم یہِ کٔمۍ तस नह गई मे रूद रोशीत। कन ؤنِم یہِ कٔمۍ तस नह गई मे रूद रोशीत। करना मे वार फलवा यारो अमार चोनी। करना मे वार फलवा यारो अमार चोनी। ژےٚ تہِ बेकरार दिल साख मे تہِ बसमार चोनी। ژےٚ تہِ आरज़ूए म्योने मे تہِ इंतज़ार चोनी। ژےٚ تہِ आरज़ूए म्योने मे تہِ इंतज़ार चोनी।
Welcome back नाज़रीन, प्रोग्राम देख रहे हैं आप Good Morning J&K, जो हर दिन हर सुबह हम आप तक आठ बजे से लेकर नौ बजे तक पहुंचाते हैं। आपने एक खूबसूरत सा नगमा सुना शाजिया बशीर जी की आवाज़ में और सनम पे फिल्माया गया ये खूबसूरत गीत। अब वक्त हुआ चाहता है कि हम आपकी मुलाकात आज अपने मेहमान से कराएं। नाज़रीन मोहतरम, कहते हैं कि बच्चों में बहुत ही इब्तिदाई उम्र से, हमारे तलबा में बहुत ही इब्तिदाई उम्र से वो कुछ अपने लिए टारगेट सेट करते हैं, गोल सेट करते हैं, मंजिलें सेट करते हैं। अब इसमें दो सवाल हैं, क्या जिन मंजिलों को उन्होंने सेट किया है, जिन गोल्स को उन्होंने सेट किया है, क्या वाकई वो उनकी मंजिलें हैं, और इस मंजिल तक पहुंचने का रास्ता, उसकी गाइडेंस कौन उनको फराहम करे? वहाँ पे रोल आता है करियर काउंसलिंग का, वहाँ पे रोल आता है करियर प्लानिंग का। अब ये सिर्फ करियर काउंसलिंग, करियर प्लानिंग, ये सिर्फ एक मौजू ही नहीं है, बल्कि एक मजमून बन गया है, एक सब्जेक्ट बन गया है, ये एक बाकायदा साइंस बन गया है। जैसे बाकी सोशल साइंसेज हैं, करियर प्लानिंग, करियर काउंसलिंग भी एक अब साइंस है। इसमें बहुत सारी कोशिशें हो रही हैं, बहुत सारे इंटरवेंशंस हो रहे हैं कि हम अपने तलबा को सही समत की ओर गाइड करें ताकि वो कामयाबी की मंजिलों को छुएं। यहाँ पे हमारी जो बहुत बड़ी दानिशगाह है Kashmir यूनिवर्सिटी, वहाँ पे भी एक सेंटर इस हवाले से कायम हुआ है जिसका नाम है centre for career planning and counselling. आज हमारी खुशकिस्मती कि उसी सेंटर के डायरेक्टर प्रोफेसर मोहम्मद इसहाक गिर साहब हमारे स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमा है बहैसियत मेहमान। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम Good Morning J&K।
बहुत बहुत शुक्रिया अमार साहब, माजिद साहब, आपका भी।
<clears throat> आपने हमें वक्त दिया, सुबह आप आए, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। आ, ये गालिबन तीसरी मर्तबा है आप प्रोग्राम में आए हैं और हमेशा जब भी आपसे गुफ्तगू होती है तो बहुत कुछ सीखने को मिलता है और वही तवक्को आज भी लेकर हम पहला इस्तिफसार, पहली गुजारिश आपसे ये करेंगे कि शायद कुछ नए नाजरीन देख रहे हों जो शायद आपसे मानूस ना हो, आपकी ज़ात से मानूस ना हो, तो उनके लिए आगाज़ अपने मुख्तसर तारुफ से कीजिए, उसके बाद हम अपने असल मौजू पे आते
जी बिल्कुल। मोहतरम अमार साहब, माजिद साहब, मेरा नाम प्रोफेसर गिर मोहम्मद इसहाक है। मेरा ताल्लुक़ Srinagar से ही है।
हम्म।
आ, मेरी पैदाइश यहीं Srinagar से मुत्तसिल इलाका ईदगाह के नज़दीक नरवरा में हुई है, जो मशहूर है शायर समद मीर की पैदाइश के लिए, जो मशहूर है शायर अब्दुल्ला ज़रगर के लिए, और वहीं पे मेरी पैदाइश हुई है।
हैं। जी। जी जी अहद ज़रगर साहब।
मेरी इब्तिदाई तालीम यहीं Srinagar में ही शाहीन पब्लिक स्कूल में हुई। उसके बाद टेन प्लस टू मैंने गांधी मेमोरियल कॉलेज Srinagar से कंप्लीट किया। उसके बाद मैं बैंगलोर चला गया और बैंगलोर यूनिवर्सिटी से मैंने अपनी बी फार्मा की डिग्री हासिल की, जो अंडर ग्रेजुएट डिग्री है, और उसके बाद मैंने अपनी मास्टर्स डिग्री वहीं से हासिल की
ओके।
जी।
हम्म।
Rajiv Gandhi University of Health Sciences Karnataka से।
हम्म।
उसके बाद मेरी तैनाती शुरुआत में as a drug control officer के हुई और तीन साल तक मैंने वो फ़राइज़ अंजाम दिए डिस्ट्रिक्ट डोडा में।
माशाअल्लाह।
फिर मेरी ट्रांसफ़र यहाँ Srinagar में हुई और 2002 में फिर मेरी तैनात तैनाती हुई बहैसियत असिस्टेंट प्रोफेसर Kashmir यूनिवर्सिटी में और पिछले 21 साल से मैं वहीं अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ बहैसियत मुदर्रिस के और एक टीचिंग और एजुकेशन में मैं इन्वॉल्वमेंट मेरी रही है तब से।
जी। Kashmir यूनिवर्सिटी में। जी।
और इस बीच 2016 में मेरी प्रमोशन हुई बहैसियत एसोसिएट प्रोफेसर और 2019 में मेरी प्रमोशन हुई बहैसियत प्रोफेसर और 2021 से मेरे पास एक एडिशनल चार्ज आ गया जो है Director Centre for Career Planning and Counselling और पिछले दो अढ़ाई साल से मैं वही फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ।
प्रोफेसर माशाअल्लाह। काउंसलिंग।
अपने जो ओरिजिनल जो मेरे फ़राइज़ हैं उनके अलावा, टीचिंग और रिसर्च के अलावा, वहाँ पे हम करियर काउंसलिंग, प्लेसमेंट्स और कोचिंग का काम करते हैं, वो फ़राइज़ मैं वहाँ पे अंजाम दे रहा हूँ।
जी।
तो सर, जो आपका ये 20-25 साल का तजुर्बा रहा है कैरियर काउंसलिंग के हिसाब से जब बात करेंगे, जो आपके मुशाहिदात और जो इंकशाफात है कैसे रहे, और जिस तरीके से एजुकेशन में एवोल्यूशन हुआ है, जैसे न्यू एजुकेशन पॉलिसी भी आई है, किस तरीके से आप देखते हैं करियर काउंसलिंग को, इस इस सब्जेक्ट और या इस डोमेन को कितना ज़रूरी है हमारे समाज के लिए और हमारे बच्चों के लिए?
माजिद साहब, मुझे लगता है बहुत ही अहम और बहुत ही ज़रूरी अब बन गया है नेशनल, खासकर जो आपने जिक्र किया कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तनाजुर में जब देखा जाए, क्योंकि इस एक एक रेवोल्यूशनरी पॉलिसी है जो 36 साल के बाद आई
एन ई पी 2020। हम्म। हम्म।
बिल्कुल
और 21वीं सदी की पहली नेशनल नेशनल पॉलिसी है
सही।
जी।
which seeks to transform the whole educational scenario, whole educational system, और एक रिवोल्यूशनरी पैराडाइम शिफ्ट उसमें लाने लाने की कोशिश की जा रही है।
Education system. जी।
तो इसमें करियर काउंसलिंग का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल बना है।
हम्म हम्म।
तो पहले मैं आपको ये बताऊं कि जो करियर काउंसलिंग है, जब हम करियर की बात करते हैं तो करियर जो है इसका जो ओरिजिन है लैटिन में है, जो कैरस वर्ड से निकला है, जिसका लिटरल मीनिंग है चैरियट।
ओके।
तो चैरियट जैसे कि एक टांगा, जो एक टांगा जो हमें अपने एक बस स्टैंड से अपने मंजिल मकसूद तक
चला।
मंजिल मकसूद।
पहुंचाती है।
जी जी।
अब हालांकि टांगा का उतना रिवाज नहीं है, लेकिन अभी भी कुछ एक दूर दराज के देहात में अभी भी टांगा का, मुझे याद है जब मेरी माँ की ड्यूटी अनंतनाग में हुआ करती थी तो हम अंची डोरा जाते थे टांगा में
जी।
हाँ,
सवार होके, मैं उसको बहुत रिलिश करता था।
जी।
मैं आपको बता दूं वो अभी भी चल रहा है वहाँ पे, जो जो
जी अच्छा, माशाल्लाह।
अनंतनाग के कुछ इलाके हैं यहाँ पे नॉर्थ Kashmir.
जो अंचीडोरा वाला एरिया है वहाँ आज भी वो टांगा टांगा की
जी, तो
जी जी, वहाँ पे टांगा देखने को मिलता।
सर्विस जिंदा है।
जो चैरियट जो है बिल्कुल उसी तरह काउंसलिंग का काम होता है। ये एक इंसान को अपने मंजिल मकसूद तक पहुंचाने में मदद करती है, उसको अपनी मंजिल हासिल करने में मदद करती है।
जी। जी।
तो करियर काउंसलिंग जो है, लेकिन ये एक वन टाइम एक्टिविटी नहीं है। जैसे अक्सर हम सोचते हैं कि चलिए जी अब हम नाइन्थ में करेंगे काउंसलिंग या इलेवेंथ में करेंगे, एक लाइफ लॉन्ग एक्सरसाइज है, कंटिन्यूअस प्रोसेस है,
नहीं है। हाँ। हम्म।
कंटिन्यू अच्छा।
परपेचुअल प्रोसेस है, जो बिल्कुल उस वक्त शुरू होता है जब एक बच्चे का जन्म होता है।
हम्म। अरे क्या
ओके।
और उस बच्चे की जो परवरिश जिस माहौल में होती है, उसकी जो लाइक्स और डिसलाइक्स होते हैं, उसकी जो मॉरल्स, उसकी नशोनुमा, उसका माइंडसेट, उसको फ्रेम करता है कि ये आखिर में कौन सा करियर चूज करेगा।
उसकी नशोनुमा होती है। हम्म।
ओके।
उसी से वो शुरुआत होती है।
जी जी।
और कभी कभार तो ये जो करियर काउंसलिंग और जो करियर प्लानिंग का जो सिलसिला है वो इवन रिटायरमेंट के बाद भी कंटिन्यू करता है।
बिल्कुल सही। <laughs>
ओके।
फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे जो आर्मी में, डिफेंस में जो पर्सनल होते हैं, मेजर्स, कर्नल्स, उनका तो एक्चुअल जो पर्सनल करियर होता है वो तो रिटायरमेंट के बाद
हम्म।
सर्विस के बाद शुरू होता है जी।
शुरू होता है। वो बड़ी बड़ी कंपनीज में मैनेजरियल पोजीशंस पे फिर तैनात होते हैं और
बिल्कुल जी।
जी।
अपनी सर्विसेज अंजाम देते हैं।
जी।
हम्म।
तो ये इसीलिए जो है ये करियर प्लानिंग और डेवलपमेंट जो है इसका बुनियादी मकसद, जो असल मकसद है, वो है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन।
हम्म।
हाँ
यस।
सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का मतलब है कि अपने असल पोटेंशियल, अपने रियल पोटेंशियल को एक्सप्लोर करना, उसको पहचानना,
ओके। हम्म।
उसको रियलाइज़ करना।
उसको रियलाइज करना।
हम्म।
और ये जो जो कई सारे साइकोलॉजिस्ट हैं, फॉर एग्जांपल कर्ट गोल्डस्टीन है, अब्राहम मैस्लो जो
हम्म।
हम्म।
अमेरिकन न्यूरो एनाटॉमिस्ट थे, साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने इस सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को पिनाकल पे रखा है कि
हम्म। बिल्कुल।
जी।
आफ्टर जो बेसिक नीड्स जो इंसान की हैं, जो जो फिजियोलॉजिकल नीड्स हैं, सोशल नीड्स हैं, सिक्योरिटी के रिलेटेड नीड्स हैं, जब वो फुलफिल होती हैं उसके बाद सबसे ज्यादा अहमियत होती है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की।
मैस्लो मैस्लो's हायरार्की थ्योरी तब जाके आप सेल्फ एक्चुअलाइजेशन।
जी।
And this is the highest pinnacle of the psychological development of a person.
Right.
Even animals में भी जब सेल्फ एक्चुअलाइजेशन होती है तो आपने देखा होगा कि कई सारे जो पेट्स होते हैं वो म्यूजिक पे डांस करते हैं और कई सारे हाईली परफॉर्मन परफॉर्मिंग एक्ट्स अंजाम देते हैं
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म।
क्योंकि वो अपने आप को एक्चुअलाइज कर पाते हैं। तो यही मकसद है करियर काउंसलिंग और प्लानिंग।
बिल्कुल सही बात। ये जो सेल्फ रियलाइजेशन और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का आपने ज़िक्र किया और आपने अहमियत पे ज़ोर देते हुए करियर काउंसलिंग की ये कहा कि ये शुरू बच्चे के जन्म से ही होती है, फिर जब वो प्राइमरी में जाए, स्कूल्स में जाए, हायर सेकेंडरी में जाए, कॉलेजेस में जाए, ये मुसलसल एक गाइडेंस का अमल है। बहुत लोगों को शायद ये भी गलत फहमी है, वो यहाँ पे हम दूर करना चाहेंगे कि एक करियर काउंसलिंग सेशन में हम गए, वहाँ पे शायद कोई बंदा होगा विद अ मैजिक वॉन्ड, वो हमें एक करियर कार्व करके देगा। बहुत सारे बच्चों को मैंने देखा है कि वो करियर काउंसलिंग सेशंस के बाद कहते हैं कि अत क्या कोरुख यमो वोन हुपٲرۍ यपٲरۍ तो मगर गो न कहें।
कहें
शायद तिमन यह तवक्का आसान कि अस गो your और दिन प्लेटरस पे करियर सर्व कर, हालांकि वो एक गलत फहमी है।
हम्म बिल्कुल ये
अच्छा, जब आपके मतलब आप तालिब इल्म थे, आपने कहा ना सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, करियर काउंसलिंग का शायद इतना इस पे एम्फेसिस नहीं था हमारे एजुकेशन सिस्टम में, लेकिन यही करियर काउंसलिंग का आइडिया मुख्तलिफ शक्लों में था। फॉर एग्जांपल जब आपको किसी सब्जेक्ट का इंतखाब करना होता आपके टाइम पे, तो अत वुचान महलस मज कांह ज़्यूठ व्यूठ यम थोड़ा बहुत पोर्मुत लेखमुत आस तमिस ٲسۍ पृژھان है कत मज स्कोप कोप तो यह।
हम्म।
मे ؤنۍتو तुहुंद युस यह इंतखाब फार्मेसी हुंद, अत मज कोस करियर काउंसलिंग आय तोह मददगार साबित की?
जी, ऑनेस्टली स्पीकिंग म्यानि करियरुक इंतखाब कोर मेन वालिद सबन।
अच्छा।
हम्म।
तो वो उन दिनों यहाँ पे हालात उतने फेवरेबल नहीं थे। नाइन्टीज़ अर्ली नाइन्टीज़ की बात है तो मेरे वालिद साहब बैंगलोर चले गए मेरे एडमिशन के सिलसिले में ही और इनफैक्ट उन्होंने ही मेरे लिए ये इंतखाब किया।
जी।
मेरा ज़ाती इसमें उतनी जानकारी भी नहीं थी और मुझे उसमें इस बारे में ज़्यादा इल्म भी नहीं था।
कोई रोल नहीं। हम्म। जी।
लेकिन फिर जब मैं इसमें उतरा तो मैंने पूरी जानफिशानी के साथ, तन मन धन के साथ, इसमें इन्वॉल्वमेंट के साथ मैं इसमें पूरी तरह लगन के साथ काम किया और जितना हो सकता था इसमें अचीव करने की कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह मैं जहाँ भी मैंने इंटरव्यू दिया, चाहे वो drug and food control organisation हो, वहाँ पे मुझे कामयाबी हासिल हुई।
लगन के साथ आपने काम किया। ji जी। जी।
फिर Kashmir यूनिवर्सिटी में मैंने इंटरव्यू दिया तो बहैसियत असिस्टेंट प्रोफेसर के मेरी तैनाती हुई, मुझे मुझे कामयाबी हासिल हुई।
हम्म। हम्म।
और अभी तक पांच स्टेजेस मैं मैंने सिलेक्शन कमिटीज़ को फेस किया है तो अल्हम्दुलिल्लाह पांचों स्टेजेस पे कामयाबी मिली।
जी। हम्म।
लेकिन आपका कहना सही है कि उस दौर में उतना करियर काउंसलिंग का उतना रुझान नहीं था
काउंसिल नहीं था।
नहीं था जी।
हम्म।
और उतना उस बारे में लोगों को इल्मियत भी नहीं थी।
सही।
लेकिन ये जो करियर काउंसलिंग आपने बिल्कुल सही कहा कि एक वन टाइम एक्टिविटी नहीं है,
हाँ।
हम्म।
एक it is a process of self awareness, it is a process of self discovery, a
hmm. hmm.
हम्म।
process of self accomplishment.
Right.
देखिए, हर इंसान जो जन्म लेता है उसकी कुछ स्ट्रेंथ्स होती हैं, कुछ वीकनेसेस होती हैं।
सही बात सही बात।
तो करियर काउंसलिंग के जरिए हम बच्चों को ये बताने की कोशिश करते हैं, ये समझाने की कोशिश करते हैं कि उसकी स्ट्रेंथ कहाँ पे है, उसकी calling in life, what is his calling in life.
हम्म। हम्म। हम्म।
देखिए, अक्सर जो हम कहते हैं, हम बच्चों को बोलते हैं कि आप इस सब्जेक्ट में कमजोर हो, उस सब्जेक्ट में कमजोर हो, जो सही नहीं है।
जी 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 जी।
हर हर बच्चा हर सब्जेक्ट में स्ट्रांग नहीं हो सकता
जी
नहीं हो सकता
है।
जी।
बिल्कुल।
हर बच्चे की एक पर्टिकुलर इंक्लिनेशन, इंटरेस्ट होता है और अगर हम उसको पहचानने की कोशिश करें, फिर हम उन स्ट्रेंथ्स पे बिल्ड ऑन करें और उनकी वीकनेसेस को ओवरकम करने की कोशिश करें, तो that that boy, that girl can bring out, you know, he can shine in his
हम्म। हम्म। जी जी।
लॉरल्स।
own colours.
Right.
तो करियर काउंसलिंग का यही मकसद है। जब बच्चे हमारे पास आते हैं, हम उन तो पहले तो हम उनकी साइकोमेट्रिक टेस्टिंग करते हैं, साइकोमेट्रिक एनालिसिस करते हैं कि इसकी पर्सनैलिटी ट्रेट्स क्या हैं,
टेस्टिंग करते हैं जी। हम्म।
ओके।
क्योंकि ये काफ़ी 1958 में एक हॉलैंड्स मॉडल है जो जॉन हॉलैंड ने दिया था।
हम्म। हम्म
उन्होंने पर्सनैलिटीज को सिक्स कैटेगरीज में बांट दिया था, जिसका स्यूडोनिम है रियासेक, यानी कि रियलिस्टिक, इन्वेस्टिगेटिव, एग्रीकल्चरल, कन्वेंशनल।
हम्म हम्म। हम्म।
तो उसी हिसाब से हम देखते हैं कि इस बच्चे की पर्सनैलिटी ट्रेट्स क्या है, इसकी स्ट्रेंथ्स क्या है, ये कहाँ पे फलेगा फूलेगा
हम्म। हम्म।
हम्म।
और किस प्रोफेशन में ये शाइन करेगा,
सही।
ओके।
ताकि हम उसको उसी तरफ रागिब करते हैं कि आपका जो स्ट्रेंथ है यहाँ पे है।
हम्म। हम्म।
और जब वो अपनी, देखिए फॉर एग्जांपल कई मैंने देखा है कि जो डॉक्टर्स बन गए, लेकिन डॉक्टर्स बनने के बाद वो शायरी में चले गए, मजमुए निकाले और फिर सोचने लगे कि शायद अगर मैं एक लिटरेरी पर्सनैलिटी होता तो शायद मैं बेटर
हम्म हम्म। उनको लगता है कि हम्म,
ज़्यादा एक्सेल कर
ज़्यादा अच्छा होता
परफॉर्म करता,
पाता।
सही।
ज्यादा एक्सेल कर पाता।
हम्म।
जी जी।
और हमारे पास कुछ केस स्टडीज भी हैं, जब हमारे पास बच्चे आए, मेरे मैं आपको एक एक आध आपको एग्जांपल्स बताना चाहूंगा।
हम्म।
तो एक हमारे पास बच्चा आया जिसको अपने वालदैन ने भेजा था, तो उनके वालदैन ने मुझे फ़ोन पे बताया था कि ये जो बच्चा है इसमें काबिलियत है, हम इसको डॉक्टर बनाना चाहते हैं, लेकिन बच्चा जो है वो डॉक्टरी में नहीं इसको इंटरेस्ट है, पता नहीं ये इसमें इंटरेस्ट क्यों नहीं ले रहा है, ज़रा आप इसको समझा दीजिए कि आप डॉक्टरी की तरफ रागिब हो जाइए, एमबीबीएस में चले जाइए।
जी। जी। हम्म।
हम्म।
तो जब वो बच्चा मेरे पास आया, मैंने उसके साथ अकेले में बात की और मैंने देखा वो बच्चा बहुत ही काबिल था, बहुत ही टैलेंटेड था, लेकिन उसको मेडिसिन में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था।
हम्म। हम्म।
इंटरेस्ट नहीं था।
इंटरेस्ट नहीं था।
और उसका इंटरेस्ट अगर था वो लॉ में था, मैनेजमेंट में था, और लेकिन और उसने कई सारी कोशिशें भी उस राह में की थी, कई सारे एग्जाम्स भी फेस किए थे और उसने एक्सप्लोर भी की थी कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज है।
जी। जी।
करना है मुझे किधर किधर।
उसका करियर मैप जो था उसका जो बिल्कुल क्लियर था, उसकी जो उसका जो जर्नी थी उसको अपने माइंड में बिल्कुल क्लियर था कि मुझे क्या करना है, मुझे कहाँ जाना है।
ओके। लेकिन
हम्म।
तो मैंने उसको कहा, मैंने फिर उनके पेरेंट्स को कहा कि काउंसलिंग बच्चे की को ज़रूरत नहीं है, काउंसलिंग आपको ज़रूरत है, आप
आपको बिल्कुल।
आपको ज़रूर।
मेरे से मिलिए। जब वो पेरेंट्स मुझसे मिले तो मैंने उनको समझाया कि आपका बच्चा, इसकी स्ट्रेंथ यहाँ पे है, अगर आप उसको ज़बरदस्ती डॉक्टर बनाएंगे वो अच्छा डॉक्टर कभी नहीं बन पाएगा,
ये अच्छा डॉक्टर नहीं बन सकता।
कभी नहीं बन पाएगा, बिल्कुल।
बिल्कुल।
लेकिन उसको आप छोड़ दीजिए, let him explore his own world और अपना करियर उसको चूज करने दीजिए,
hmm हम्म।
हम्म।
देखिए ये कैसे एक्सेल करेगा।
बिल्कुल, और ये वाकई होता है माजिद, आप देखिए बहुत सारे मेरे दोस्त हैं जिन्होंने अंडर ग्रेजुएशन भी की, पोस्ट ग्रेजुएशन भी की। पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद उन्हें उन्हें ये एहसास हुआ कि ये हमारा फील्ड नहीं है, ये हमारी कॉलिंग नहीं है, यहाँ हम सफोकेट हो जाएंगे, इससे बेहतर है कि हम कुछ और ही इंतखाब करें।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन बाय द टाइम उन्हें ये रियलाइज़ होता है it's already too late.
Too late.
बिल्कुल।
अच्छा, एक जो यहाँ पे सवाल मेरे जहन में उभर रहा है, जैसा कि आपने कहा ये जो बच्चे हैं ना, ये सबसे पहले मकातिब जाते हैं, स्कूल्स में जाते हैं, और अर्ली ईयर्स एजुकेशन पे बहुत एम्फेसिस है। जो एजुकेटर्स हैं वो यहाँ तक कहते हैं कि give me the first five years of a child, I don't care who takes the rest.
हम्म।
So when a child goes to a primary school और अ क्रेच और अ स्कूल जहाँ पे वो टेंथ तक पढ़ता है, ट्वेल्थ तक पढ़ता है, तो थोड़ा बहुत अगर हम इसको यूनिवर्सिटी लेवल से स्कूल लेवल तक लाएं, ये कितना ज़रूरी है कि वहाँ पे भी स्टूडेंट्स की प्रोफाइलिंग हो।
hmm. intervention
ये जो टीचर हो ये खाली अपने सिलेबस को ना पढ़ाए, बल्कि ये काउंसलर के तौर पे काम करे और देखे कि मेरी क्लास में कोई अबुल कलाम आज़ाद तो नहीं है कल का, मेरे क्लास में कोई अहद ज़रगर तो नहीं है कल का, मेरे क्लास में कल का कोई मेहदी हसन तो नहीं है।
बल्कि बच्चे को
अगर वहाँ पे प्रोफाइलिंग हो जाती तो आपके लिए मुझे लगता है उस यूनिवर्सिटी लेवल पे उनको फिर करियर काउंसलिंग करना और भी आसान हो जाता।
आसान हो जाता। बिल्कुल सही बात। एक्चुअली देखा गया है साइंटिफिक स्टडी से ये पता चला है कि जो आइडियल टाइम है काउंसलिंग का वो ते, तेरह से पंद्रह साल के बीच का है, लगभग जब बच्चा नाइन्थ स्टैंडर्ड में होता है।
हम्म। ओके।
क्योंकि अब देखिए एट तक तो फाउंडेशनल लिटरेसी होती है, तो
जी जी।
हम्म।
उसको जो फाउंडेशनल जो लिटरेसी देनी ज़रूरी है हर सब्जेक्ट की बुनियाद बनानी है, और उसके बाद जब वो नाइन्थ में आ जाता है तो तब से ही हमें ये प्रोफाइलिंग करना चाहिए और हमें देखना चाहिए कि बच्चे के इंटरेस्ट, इंक्लिनेशंस और
बुनियाद बनानी है मजबूत। हम्म। हम्म।
क्या है?
उसके पर्सनालिटी ट्रेट्स कहाँ हैं, उसका रुझान कहाँ पे है, उसकी स्किल्स कहाँ पे हैं, उसकी ओरिएंटेशन किस तरफ है, और उसी तरफ हमें उसको प्रमोट करना चाहिए।
क्या है? हम्म। जी। जी।
हम्म।
तो उसके लिए जैसे मैंने कहा कि ये लाजमी है कि हर स्कूल में, हर कॉलेज में एक साइकोलॉजिकल काउंसलर हो, एक करियर काउंसलर हो और हर कॉलेज और यूनिवर्सिटी के शोबाजात में एक प्लेसमेंट ऑफिसर हो।
जी। हम्म।
हम्म।
ओके।
ये तो सीबीएसई के के भी मैंडेटरी रूल्स और रेगुलेशंस में है।
हम्म हम्म हम्म।
डब्ल्यू एच ओ ने भी कहा है कि हर कॉलेज और हर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में
हम्म। जी।
एक
एक साइकोलॉजिकल काउंसलर का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो स्टैटिस्टिक्स हैं, सात में से एक बच्चा जो है वो सफ़र करता है मेंटल डिसऑर्डर से वर्ल्ड वाइड।
बहुत ज़रूरी है जी। जी जी।
तो उसमें जो है इसलिए हमें जो है एक साइकोलॉजी, देखिए ये जो स्कूलिंग के जो स्टेजेस होते हैं, कॉलेजेस के जो स्टेजेस होते हैं, बहुत ही मुनफरिद और यूनिक होते हैं।
हम्म।
बिल्कुल।
स्कूल में जब बच्चा होता है तो एक जब वो हाई स्कूल में जाता है तो उसकी वो he is exuberant, he is full of energy,
हम्म एनर्जी
हम्म।
enthusiasm
पैशन बहुत
एंथुजियाज्म।
और lot of curiosity, lot of questions,
होता है।
hmm hmm.
queries about his surroundings, places, people. And फिर जब वो कॉलेज में जाता है, एक नई एम्बियंस में जाता है, नई रिलेशनशिप्स, फिर एक नए माहौल में जाता है, नए बच्चों के साथ मिलता जुलता है और उसकी जो इंसाइट्स और आउटलुक्स हैं वो बिल्डअप होने लगते हैं,
जी।
ओके।
वो थिंग्स ओपिनियन क्रिएट करने लगता है। तो ऐसी सिचुएशन में उसकी एनर्जी को सही ओरिएंटेशन देने के लिए,
कैनलाइज करना
डायरेक्शन देना वो
चैनलाइज करने के लिए,
बहुत ज़रूरी है।
इम्पोर्टेंट जी।
उसकी एक्सुबरेंस को, एंथुजियाज्म को सही सिमत में लाने के लिए एक साइकोलॉजिकल काउंसलर की बहुत सख्त ज़रूरत है, करियर काउंसलर की बहुत सख्त ज़रूरत है, प्लेसमेंट ऑफिसर्स
जी।
जी।
प्लेसमेंट ऑफिसर की जी।
की बहुत सख्त ज़रूरत है। और नाइन्थ स्टैंडर्ड में हमें ये प्रोफाइलिंग करनी है, साइकोमेट्रिक एनालिसिस करना है। ये जो टूल्स होते हैं साइकोमेट्रिक एनालिसिस के, ये दिखाते हैं कि बच्चे में जो है उसकी फर्स्ट ऑफ ऑल उसकी पर्सनैलिटी टाइप कौन सी है,
ओके। कि
हम्म।
क्या वो एक्टिव ज़्यादा है, क्या वो इन्वेस्टिगेटिव है, क्या वो
हम्म।
हम्म।
कन्वेंशनल है, इंट्रोवर्ट है, एक्सट्रोवर्ट है, उस तरह उसमें कौन कौन से ट्रेट्स हैं।
इंट्रोवर्ट है, एक्सट्रोवर्ट है। हम्म।
फिर उसको जो है हम उसी हिसाब से हम उस सांचे में ढाल सकते हैं,
हम्म।
ताकि वो उसी में
प्रमोट कर सकते हैं, ताकि वो कंफर्ट। देखिए जिस जब तक इंसान का पैशन नहीं है किसी में काम है, वो
जी।
तब तक आप एक्सेलेंस में नहीं जा सकते।
उसमें एक्सेल नहीं कर सकता।
सही बात।
तो
तो जिस जिस काम में वो जिस काम को वो एंजॉय नहीं करता उसमें वो कभी एक्सेल नहीं कर पाए।
अच्छा इस पे
हम्म।
इफ जी।
हम बात करेंगे लेकिन नाजरीन जो आर एल स्टीवनसन भी कहते हैं कि if you do not know where you are going no road will get you there.
राइट।
और भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनके साथ जिनका बहस मुबाहिसा करेंगे अपने मेहमान से कि हमारी वादी में आइडेंटिटी क्राइसिस है, हमें पता नहीं who who am I, where am going, मेरी ज़िंदगी के क्या एम्बिशंस है। इन मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करेंगे, लेकिन प्रोग्राम में अभी वक्त हो चला एक छोटे से वक्फे का, उसके बाद इस सिलसिले कलाम जारी रखेंगे। छोटा सा वक्फा।
वरदान वरदान आईवीएफ सेंटर मगरमल बाग Srinagar पहली बार 20 अक्टूबर से 27 अक्टूबर तक फ्री कंसल्टेशन कैंप का इनेकाद कर रहे हैं, जहां पर उन बेऔलाद जोड़ों को जो औलाद की खुशी के लिए तरस रहे हैं फ्री कंसल्टेशन की जाएगी। याद रहे, वरदान आईवीएफ सेंटर वादी में पिछले तीन सालों से उन बेऔलाद लोगों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जला रहे हैं जो औलाद से महरूम थे। वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश की काबिलियत और उनके डॉक्टरों की टीम की वजह से ये मुमकिन हो रहा है। आप भी इस फ्री कंसल्टेशन कैंप का फायदा उठाएं, तशरीफ लाएं। वरदान आईवीएफ सेंटर मगरमल बाग Srinagar, cell number six double zero five nine double four three double zero.
क्या आप शुगर, कोलेस्ट्रॉल और कब्ज से परेशान हैं? आपकी ये परेशानी दूर करने के लिए वेदांत हर्बल लेकर आया है डीसी 99 प्रीमियम आयुर्वेदिक जूस। अपने और परिवार की सेहत की भरपूर हिफाजत के लिए खासकर डायबिटिक पेशेंट्स इस्तेमाल करें वेदांत का डीसी 99 जूस। ये जड़ से रोग मिटाए और आपकी शुगर लेवल को हर वक्त कंट्रोल में रखेगा। वेदांत डीसी 99 जूस वादी के हर यूनानी स्टोर पे दस्तयाब है। For trade inquiry call on seven double zero six nine four double nine four six.
नाजरीन, वक्फे के बाद आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद breakfast show Good Morning J&K। आप टेलीविज़न पर हमें बराह रास्त देखने के साथ साथ हमारी यूट्यूब चैनल पर भी हमको बराह रास्त देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारी दीगर नशरियात हैं उनसे भी लुत्फ़ उठाएं। नाजरीन, आज हम एक इंपॉर्टेंट मौजू पर बात करें, कैरियर काउंसलिंग एंड प्लानिंग, और हमने ख़ास मेहमान को मदऊ करा है। आज जो हमारे मेहमान हैं प्रोफेसर मोहम्मद इसहाक खीर साहब, जो कि Director Centre for Career Planning and Counselling University of Kashmir। मेहमान से सिलसिले कलाम जारी रखेंगे, लेकिन प्रोग्राम में भी वक्त हो चला अखबारात की सुर्खियों का, आप तक सुर्खियाँ पहुँचाते हैं और उसके बाद सिलसिले कलाम जारी रखेंगे। मेरे पास एक मुकामी उर्दू रोजनामा, इससे खबर है, 20 लाख लोगों को फौरी रिलीफ की ज़रूरत, आलमी इदारे सेहत। हिंदुस्तानी इमदाद फ़लस्तीन रवाना, छः अशरिया पाँच टन तिबी और बत्तीस टन आफात से मुतल्लिक इमदादी सामान शामिल। जी।
आ, मेरे पास भी एक उर्दू रोज़नामा है और शह सुर्खी शाया हुई है। 25 अक्टूबर से Jammu Kashmir में ज़िला सतह पर अवामी दरबारों का किया जाएगा इनकाद। Jammu Kashmir के चीफ सेक्रेटरी 30 अक्टूबर को Srinagar में सजाएंगे अवामी दरबार। जी।
जी, मेरे पास एक मुकामी अंग्रेजी रोजनामा, इससे चंद खबरें शामिल करते हैं। Saffron fields bloom with promise, abundant rains spark hope for bumper crop।
हम्म।
और एक खबर इसी अखबार से है, MET predicts light rain, snowfall over higher reach, temperatures dip further। जी।
जी, ये जो सैफरान के शगुफे हैं ये अब क्या कहते हैं सतह पे आ गए हैं और बहुत सारे पिक्चर्स मैंने देखा कि सोशल मीडिया पे सरफेस कर रही हैं।
हाँ, बहुत खूबसूरत। हम्म, अभी हार्वेस्टिंग सीजन आ रहा है।
अब तो खैर वहाँ भी सयाह जाते हैं इन शगुफों को देखने, तो वो खिल गए हैं।
हम्म।
आप वहाँ जा सकते हैं और नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। एक अंग्रेज़ी रोज़नामा है मेरे पास और इससे दो सुर्खियाँ आप तक पहुँचाना चाहेंगे। Winter tourism, DC Baramulla conducts late night visit to Tangmarg, reviews measures for additional car parking facilities. इसी अखबार से एक और खबर, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेस किसान सम्मेलन अवेयरनेस प्रोग्राम एट टंगडार। जी।
जी, और एक मुकामी उर्दू रोजनामा, इससे खबर है, बसोली, मसूरी और पश्मीना के फ़रोग की मदद फराहम करने का अज़म लेफ्टिनेंट गवर्नर। कहा, बसोली महाउत्सव मुल्क के मुनफरिद सकाफती और फनकाराना वर्से का गहवारा है। जी।
जी, जैसा कि आप माजिद कह रहे थे कि हमें ये पता ही नहीं कि हम कौन हैं, हमारा तशख़्ख़ुस क्या है, हमारी तहज़ीब क्या है, तो इस तरह के ये जो क्राफ्ट्स हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट हैं, ये भी हमारी सकाफ़त का हिस्सा है और ये हमारी आइडेंटिटी है।
हम्म।
इसको फ़रोग़ देना और इसकी हिफाजत करना हम सब की ज़िम्मेदारी है। उर्दू रोज़नामा आखिरी मेरे पास और इसमें मौसम के हवाले से जैसे हमने आगाज़ में आपको इत्तला दी, उसी हवाले से ख़बर शाया हुई है। अगले 24 घंटों में बर्फ़ बारां का इम्कान। ताज़ा बर्फ़बारी के बाद मुगल रोड बंद। बालाई इलाकों में बर्फ़बारी और मैदानों में बारिश के साठ फ़ीसद इम्कानात। ये थे अखबार की सुर्खियाँ और आज हम बात कर रहे हैं प्रोफेसर मोहम्मद इसहाक गिर साहब से, Director Centre for Career Planning and Counselling। मैं चाहता हूँ कि गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं। माजिद।
जी, आ, जैसे आ, हम बात कर रहे थे कि Centre for Career Counselling and Planning के बारे में, सर एक इम्पॉर्टेंट, जैसे अभी अमार भाई भी कह रहे थे कि जो आपका इंटरवेंशन हो रहा है ये यूनिवर्सिटी सतह पे हो रहा है और बाय द टाइम बच्चा वहाँ तक ऑलरेडी ट्वेंटी इयर्स और ट्वेंटी फाइव इयर्स इंटू एजुकेशन और फिर वहाँ उसको पता चलता है कि मैं जिस फील्ड में आया हूँ शायद ये गलत है।
हम्म।
तो क्या आपको लगता है, एक दो सवाल है इसके साथ कि एक तो कि हमारे अंदर जो एक आइडेंटिटी क्राइसिस है जिसकी हम बात कर रहे थे कि हमें पता ही नहीं है, बच्चों को पता भी नहीं होता वो साइंस में क्यों जाते हैं, आर्ट्स में क्यों, ह्यूमैनिटीज़ में क्यों जाते हैं, किसी और फील्ड में क्यों जाते हैं।
हम्म।
आपको लगता है कि ये कॉलेज लेवल पे ही ज़्यादा ज़रूरी होना चाहिए क्योंकि मुख्तलिफ जो कॉलेजेस हैं वो आपके ही आपकी सरपरस्ती में आ जाते हैं, वहाँ पे ज़्यादा ज़रूरत है इसकी इंटरवेंशन की, कैरियर काउंसलिंग की, ताकि बच्चे सही, क्योंकि मोस्ट जो भी हमने देखा है कि बच्चों का जो ये तीन साल का टाइम फ्रेम होता है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कॉलेज का।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म। बहुत अहम होता है। वहाँ पे मेंटोरशिप का भी बहुत ज़्यादा रोल है।
जी जी जी। स्कूल लेवल पे भी ज़रूरी है, कॉलेज लेवल पे भी ज़रूरी है,
हम्म।
हम्म।
यूनिवर्सिटी लेवल पे भी ज़रूरी है।
ज़रूरी है जी।
अलबत्ता रोल अलग अलग है।
हम्म।
हाँ।
स्कूल लेवल पे जैसे अभी हमने बात की कि प्रोफाइलिंग करनी है,
ओके,
प्रोफाइलिंग करनी है जी।
साइकोमेट्रिक एनालिसिस करना है,
किसका क्या है?
जी।
बच्चे के रुझानात को पहचानना है, इंटरेस्ट को पहचानना है, उसी सिमत में उसको ढालना है।
जी। हम्म।
हम्म।
फिर जब आप कॉलेज लेवल पे आएंगे, यहाँ के जो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है उन्होंने कुछ साल पहले, एक आध साल पहले एक career cum placement counselling cells भी बनाई थी।
क्लीन सेल बना है। हम्म।
अभी मुझे पता नहीं कि वो इस इस टाइम फंक्शनल है या नहीं है, लेकिन कॉलेजेस में भी फिर इनका रोल है कि बच्चों को देखना है कि मुझे कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, कहाँ जाना है।
बनाई है जी। हम्म। हम्म।
अब तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी है, हॉरिजॉन्टल फ्लेक्सिबिलिटी है, वर्टिकल फ्लेक्सिबिलिटी है। Students can change at uh, after third semester their major and minor, they can swap them and they can change their colleges, they can change their universities, lot of flexibility is there.
hmm.
तो अब उसमें गाइडेंस की बहुत अहमियत है। जो करियर काउंसलर्स का जो रोल है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, उनको सही गाइड करना कि कौन सा मेजर, कौन सा माइनर, कौन सा कॉलेज, कितने क्रेडिट्स कहाँ से लेंगे, कौन
हम्म। हम्म।
हम्म।
सा आपके लिए सूट करेगा, depending upon your own interest.
ठीक। इंटरेस्ट।
हम्म।
तो ये फिर यूनिवर्सिटी लेवल पे जब हम आते हैं तो यूनिवर्सिटी लेवल पे भी जॉब सिलेक्शन, जैसे हम प्लेसमेंट एक्टिविटीज़ भी करते हैं हमारे
हम्म।
हम्म।
सेंटर पे, हम कोचिंग्स भी देते हैं absolutely free of cost, I A S, K A S, NEET, J double E, NET, J R F की कोचिंग देते हैं।
बिल्कुल। सेल सर्विसेज नीट।
तो उसमें फिर उनको जो कोचिंग की तरफ रागिब करना, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की तरफ रागिब करना, और फिर हायर जो मास्टर्स, आप जैसे फॉरेन कंट्रीज में या विद इन इंडिया भी जो स्कॉलरशिप्स, इंटर्नशिप्स,
हम्म। हम्म।
हम्म।
अप्रेंटिसशिप्स की जो अपॉर्चुनिटीज हैं उसके बारे में यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को बताना।
हम्म। जी।
ओके।
और हमने कई सारे मेंटरिंग प्रोग्राम्स कंडक्ट किए भी हैं अपने सेंटर पे, और जिसमें हमारे पास पास आउट्स आ गए यूके बेस्ड यूनिवर्सिटीज के, ऑक्सफोर्ड
हम्म।
ओके।
के, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के, रोड्स यूनिवर्सिटी, लंदन यूनिवर्सिटी। उन्होंने हमारे बच्चों को तरबियत दी, गाइडिंग गाइडेंस दी और उनको मेंटोर किया सीवी राइटिंग पे, एप्लीकेशंस पे, preparing statement of purpose,
जी।
Purpose, SOPs.
SOPs पे।
हम्म।
तो उस तरह की जो गाइडेंस है, ट्रेनिंग है, हमने पिछले दो अढ़ाई साल में लगभग छत्तीस प्रोग्राम्स किए ऐसे
हम्म
हम्म।
जो ट्रेनिंग, काउंसलिंग, वर्कशॉप्स वगैरह थे और साथ ही साथ हमने छः सात कोचिंग प्रोग्राम्स भी ऑर्गेनाइज किए।
हम्म।
तो ये जो जो एक्टिविटीज़ हैं तीनों जगहों पे अपनी अपनी अहमियत रखती हैं, स्कूल में भी, कॉलेज में भी, यूनिवर्सिटी लेवल पे भी।
अच्छा, जो इम्पोर्टेंस रखते हैं।
हम्म।
और अमर साहब आपने जो जिक्र किया मेंटोरशिप, तो mentorship is something which is very very important, very
मेंटोरशिप बिल्कुल।
हम्म
crucial. I happen to visit educational institutions as a member of the NAAC peer team और वहाँ पे मेंटोरशिप मेंटोरशिप पे काफ़ी ज़्यादा अहमियत दी जाती है, उसकी काफ़ी इंपॉर्टेंस होती है, क्योंकि जो मेंटोर मेंटी रिलेशनशिप है that is way above than a simple student teacher relationship.
हम्म। जी। Okay.
Okay.
जैसे कहा गया है कि विलियम ऑथर ने कहा है कि a mediocre teacher tells, a good teacher explains, a superior teacher demonstrates and a great teacher inspires.
hmm. Demonstrates inspires.
हम्म
और ये इंस्पायरेशन का जो काम होता है वही मेंटोर का काम होता है।
बिल्कुल।
हम्म।
देखिए जब हम हिस्ट्री में देखते हैं हमारे पास एक अजीम कुछ मिसालें मिलती हैं मेंटोरशिप की।
जी।
फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एग्जाम्पल है सुक्राट्स और प्लेटो की।
हम्म।
हम्म
हमारे पास एग्जाम्पल है प्लेटो का ही जो स्टूडेंट था अरिस्टोटल,
एरिस्टोटल,
अरिस्टोटल।
अरिस्टोटल ने मेंटोर किया अलेक्जेंडर द ग्रेट को, शम्स तबरीजी ने मेंटोर किया मौलाना रूमी
हम्म।
मौलाना रूमी।
को, और इसी तरह से एब्सोल्युटली बिल्कुल।
हाँ, मौलवी हरगिज न शुद मौलाए रूम ता गुलाम शम्स तबरेजी न शुद, वो तो खुद एतराफ़ करते हैं।
और जैसे महात्मा गांधी को मेंटोर किया मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने,
हम्म हम्म
हम्म।
और जिसे इसी तरह से आजकल के दौर में हम देखते हैं कि जो स्टीव जॉब्स ने मेंटोर किया मार्क जकरबर्ग को,
हम्म।
बिल्कुल।
या वॉरेन बफे ने मेंटोर किया बिल गेट्स को।
बहुत सारे।
हम्म।
हम्म
तो इस तरह की जो मेंटर मेंटर जो एक रेवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, जो हिस्टोरिकल रिलेशनशिप जो आगे बढ़ा है उस लेगेसी को,
हम्म।
हम्म
इस तरह की हमारे पास ज़रूरत है कि हर कॉलेज में, हर यूनिवर्सिटी में मेंटोर मेंटी रिलेशनशिप्स को प्रमोट किया जाए
जी जी।
ओके।
ताकि वो उसको एक कॉम्पिटेंस की डिफरेंट लेवल से ले जाए। एक जो पहली लेवल होती है कॉम्पिटेंस की कि अनकॉन्शियस इनकॉम्पिटेंस,
हम्म। हम्म।
हम्म
वहां से उठा के उसको कॉन्शियस इनकॉम्पिटेंस, फिर कॉन्शियस कॉम्पिटेंस और unconscious incompetence, this is the highest level.
hmm. Hmm.
Unconscious incompetence बिल्कुल मिसाल वही है जैसे जब हम ड्राइविंग करते हैं तो हमें ये हम कॉन्शियस नहीं होते हैं कि मैं किस गियर में हूं या मैं का, मेरी मेरा पाँव क्लच पे जा रहा है, ब्रेक पे जा रहा है, वो ऑटोमेटिकली
जी।
अनकॉन्शियस, हाँ बिल्कुल।
होता है। और अनकॉन्शियसली हम ड्राइव करते हैं, स्किलफुल ड्राइविंग करते हैं, लेकिन हम बहुत इसमें कॉन्शियस नहीं होते कि मैं मुझे देख के नहीं चलाते।
ऑटोमेटिक जी।
तो यही जो हर जो skill acquisition is very very important.
हम्म वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
राइट।
सदियों से, सालों से हमारे जो बच्चे हैं, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, they have been undergoing skill deprivation.
हम्म
हम्म।
हाँ, उनकी वो ज़रूरी है।
तो अब दौर जो है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का है जिसमें स्किल एनहांसमेंट पे जोर है,
हम्म
हम्म।
तो स्किल एक्विजिशन पे जोर है,
जी।
हाँ हाँ।
हर स्टेज पे बच्चों में स्किल्स को लाने की जरूरत है।
ज़रूरत है।
और कहीं ना कहीं अ, अमर भाई, अनएम्प्लॉयमेंट का एक वजह ये भी है कि जो मार्केट में स्किल चाहिए थी वो है नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल।
बच्चा पढ़ा लिखा है, अच्छी डिग्री हासिल किया है, लेकिन जो डिमांड है उसकी जो स्किल की वो फुलफिल नहीं हो।
वो वो फुलफिल नहीं हो रही। वही मेरा सवाल था, बिल्कुल माजिद ने सही इशारा दिया। ये जो एक एकेडमिक और इंडस्ट्रियल डिस्कनेक्ट है।
एकेडमिक्स में कुछ पढ़ाया जाता है, जब बच्चे फ़ारिगुल तहसील होकर जॉब ढूँढने जाते हैं, इंडस्ट्री को देखते हैं, वहाँ उनके पास वो स्किल्स होती ही नहीं है जो जॉब मार्केट में दरकार है।
हम्म और मार्केट में
तो ये जो डिस्कनेक्ट है बिटवीन एकेडमिक्स एंड इंडस्ट्री, इसको ब्रिज, इस गैप को ब्रिज करने के लिए, इस खला को पुर करने के लिए आप कितना समझते हैं काउंसलिंग ज़रूरी?
बहुत ज़रूरी है और यही नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का भी मैंडेट यही है, क्योंकि हमारी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस से जो ग्रेजुएट्स निकलते थे, absolutely right that they were not fulfilling the need of the industry.
नीड्स हम्म हम्म
हम्म हम्म
वो इंडस्ट्री रेडी नहीं हुआ करते थे, उनके पास वो स्किल सेट्स और वो माइंड सेट्स नहीं होते थे।
नहीं हुआ करते थे।
अभी भी जब हम देखते हैं हमारे जो सेंटर, हमारा जो सेंटर है, जब हम वहाँ पे कैंपस रिक्रूटमेंट ड्राइव्स करवाते हैं, प्लेसमेंट ड्राइव्स करवाते हैं, कॉर्पोरेट्स आते हैं, इंटरव्यूज करते हैं,
हम्म हम्म
हम्म
बच्चों में क्रेडेंशियल्स तो होते हैं, काबिलियत तो होती है, मार्क्स होते हैं, लेकिन उनके पास जो न्यू एज स्किल्स हैं, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स हैं,
लेकिन स्किल नहीं।
बिल्कुल।
स्किल्स हैं जिस जो इंडस्ट्री को चाहिए।
हम्म
देखिए उनके पास कम्युनिकेशन स्किल्स की कमी होती है, उनके पास life skills, work skills, interpersonal skills,
हम्म
skills
हम्म
leadership skills, ये
skills
हम्म हम्म, सोचा ही नहीं।
चीज़ें नहीं होती हैं उनको। उनने कभी इस बारे में सोचा ही नहीं। वो अपने अपने सब्जेक्ट्स में महव रहे, अपनी तालीमात में महव रहे,
हम्म
हम्म
लेकिन कभी उन्होंने इस तरफ नहीं सोचा कि अगर कल को मैं किसी कंपनी में जाता हूँ, अचानक मुझे कोई टास्क दिया जाए और
हम्म
हम्म
मुझे एक लीडरशिप रोल में रखा जाए
जी।
तो
जहां पे मुझे प्रॉब्लम सॉल्विंग करनी है, तो मैं क्या करूं?
हम्म हम्म हम्म
और वो फिर अपने आप को शशोपंज में पाता है, वो कोप अप नहीं कर पाता उस उस रिक्वायरमेंट से,
हम्म, सही बात, सही बात।
हम्म
क्योंकि सडनली उसको एक टास्क दिया जाता है, लेकिन उसको उस तरह की ट्रेनिंग नहीं, नहीं मिली होती है कि इस टास्क को कैसे पूरा करना है।
हम्म जी। हम्म
इसलिए जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है वो project based learning, competency based learning,
पॉलिसी वो इन
हम्म
experiential learning, problem based learning पे जोर देती है,
हम्म
हम्म
ताकि बच्चों को इंडस्ट्री में जो है एक्सपोजर हो, वर्क फील्ड में एक्सपोजर हो, प्रैक्टिस बेस्ड लर्निंग हो और उसको रियल लाइफ सिचुएशंस में उनको पढ़ाया जाए, उनको सिखाया जाए। यही नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का भी मैंडेट है। और हमारा जो करियर काउंसलिंग सेंटर है वहां पे भी हम इसी बात पे जोर देते हैं।
और
हम कुछ एक प्रोग्राम्स हमने शुरू किए हैं, जैसे टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के साथ हमने एमओयू साइन किया
जी।
हम्म
जो बच्चों को कम्युनिकेशन स्किल सिखाते हैं।
हम्म
ओके
इसी तरह से हमारा मिशन यूथ वालों के साथ फिनिशिंग स्कूल एक्टिविटी होती है
जी।
हम्म
जिसमें ये सारे इंटरपर्सनल वर्क और लाइफ स्किल्स हम सिखाए जाते हैं।
हम्म
और साथ ही साथ और भी कुछ एमओयूज कुछ कंपनीज के साथ हमने किए हैं। रिसेंटली हमने एक प्रोग्राम किया वेज टू सक्सेस के साथ, तो उसमें बताया गया, देखिए एक उन्होंने एक बहुत अच्छी बात बोली है, बच्चों के साथ उन्होंने इंटरेक्ट किया, उन्होंने कहा कि बच्चों को do you know what is elevator pitch?
जी। हम्म
तो I was myself not knowing what is elevator pitch. जब उन्होंने एक्सप्लेन किया, एलिवेटर पिच मींस कि अगर आप अपने बॉस के साथ जा रहे हैं, लिफ्ट में जा रहे हैं और वो बॉस आपको बोल रहा है कि जब तक ये लिफ्ट फर्स्ट फ्लोर से नाइन्थ फ्लोर तक पहुंचेगा, आप अपनी अपने बारे में मुझे सारा कुछ बता दो एक मिनट के अंदर।
हम्म जी। हम्म
ओके
तो you have just thirty to sixty seconds to explain yourself, convince the boss and tell everything about yourself.
hmm to convince. hmm
हम्म
जी।
देखिए अब अब यहां बैठे मैं इतनी देर से बात कर रहा हूं, अगर यही बात मुझे एक मिनट में बोलनी हो तो मैं कैसे बोलूंगा?
जी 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 सही बात।
तो हमें बच्चों को उसके लिए रागिब करना है, तैयार करना है।
तैयार करना जी।
उसको बोलते हैं elevator pitch. You have to pitch yourself
hmm hmm
hmm fraction of
in a very short span of time and you should be very quick, very smart and very robust, very articulate in putting across your point.
बिल्कुल। Very articulate. बिल्कुल।
प्रोफेसर साहब, ये जो आर्टिकुलेशन है, ये जो कम्युनिकेशन स्किल्स की आपने बात की, मुझे लगता है आज के दौर में जितना करियर चॉइस का इंतखाब करना है इम्पॉर्टेंट, उतना ही इस इन स्किल्स को, कम्युनिकेशन स्किल्स को एक्वायर करना बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म हम्म। सही।
जब आपके पास प्रॉपर कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, जब आपके पास क्लैरिटी है, जब आपके पास थॉट प्रोसेस में एक बिल्कुल क्लैरिटी है, तभी जाके आप दूसरों से फिर कोलैबोरेट कर सकते हैं, एक इश्तराकी माहौल में काम कर सकते हैं। और भी कुछ सवालात हैं करियर काउंसलिंग के हवाले से और ख़ासकर आपका इदारा इस काउंसलिंग के मैंडेट को किस तरह से अमला रहा है, लेकिन हम भी यहाँ पे गुड मॉर्निंग एजुकेशन के तौर पे एक सेगमेंट जो है अपने नाजरीन तक पहुँचाते हैं, जिसमें तालीम से ही जुड़ी कुछ नुकात पे बात होती है और ताकि हम आगाह कर सकें अपने आवाम को कि तालीमी तकाज़े क्या हैं, एक बच्चे की नशोनुमा किस तरह से करनी है। आज देखते हैं किस ख़ास मौजू पे तबादला ख़याल और इजहार ख़याल करेंगे डॉक्टर तारिक मरगूब साहब। वापसी पे फिर प्रोफेसर इसहाक गिर साहब से बात होगी। आप देखते रहिए programme Good Morning J&K।
Good morning, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। बात करेंगे हम एजुकेशन में, हम बात करते हैं कि नई जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हमें रोबोटिक्स या बाकी चीज़ों के लिए ध्यान देना, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी जिसकी ज़रूरत पर है अभी अभी आप देखेंगे जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी आगे, उस पे बारे में हम आज बात करेंगे। आप देख लीजिएगा एजुकेशन में हम कहते हैं कि क्योंकि बम्बार्डमेंट हो रही है हर साइड से, तो हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए school should open our mind. School में लिमिटेड है। देखिए जैसे हम काम करते थे वो क्या वैसा काम नहीं होगा। जिस तरीके से जो स्किल्स अब चाहिए आगे फ्यूचर में, वो कुछ नई स्किल्स चाहिए हमें, ठीक है, क्योंकि इसमें ट्रांसफॉर्मेशन टाइम में ह्यूमैनिटी में आप देखिए कहां से कहां पहुंच गए हैं और हम सारे कनेक्टेड हैं। आज आप देखिए एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो रही है हर साइड से, हर चीज़ आज कनेक्टेड है। आज पहले जो अब सब चीज़ें वायर्ड है और इंटेलिजेंट, चाहे गाड़ियां हो, पोर्ट्स हो, फॉर्म हो, इवन our bodies, उसमें भी वहाँ सेंसर्स लग के वो आपस में बात कर सकते हैं। तो ये एक नया तूफान है जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का आ रहा है। और इसमें क्या देखेंगे आपके, हम जो इंटेलिजेंट थिंग्स, अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो या रोबोटिक्स हो, लेकिन इससे भी ज़्यादा ज़रूरी जो चीज़ जिस पे हमें फोकस करने की चाहिए, जो डिजिटाइज नहीं हो सकती, जो ऑटोमेटेड नहीं हो सकती, उस पे हम बात करेंगे। वो चीज़ क्या है उस पे हम देखेंगे, वो है ह्यूमन क्रिएटिविटी, वो है इमेजिनेशन, वो है इंट्यूशन, वो है इमोशन, वो है इथिक्स। ये चीज़ें सबसे ज़्यादा ज़रूरत फ्यूचर में पड़ेंगे, क्योंकि मशीनें तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा हमारी नकल कर सकती हैं, लेकिन वो हमारे मुतबादिल नहीं हो सकते। रोबोट्स और हमारे सॉफ्टवेयर तो हमारे लिए कुछ काम करेंगे, लेकिन उसके ज़्यादा हमें जो ज़रूरत पड़ेगी वो चीज़ें जो ऑटोमेटेड नहीं हो सकती, वो सारी चीज़ें सिखाई जा सकती हैं स्कूल्स में, कॉलेजेस में, थ्रू वर्कशॉप्स। ये बिल्डअप किया जा सकता है। क्रिएटिव कैन बी नर्चर्ड। ऐसे ये चीज़ें हमें उन चीज़ों को देखना, सात साल के बाद ये टेक्नोलॉजी जो आज है ये नहीं होगी, ये ऑब्सोलीट हो जाती है, नई नई आ जाती है। लेकिन टेक्नोलॉजी और डाटा से ज़्यादा हमें उस चीज़ पे विजडम पे, क्रिएटिविटी पे, क्योंकि टेक्नोलॉजी तो रिप्रेजेंट करती है हाउ, कैसे हम इजी जिंदगी जिएं, लेकिन जो ह्यूमन रिप्रेजेंट्स वाई, क्यों, तो ह्यूमैनिटी, उसमें ये सारी चीज़ों पे हमें फोकस करने की बहुत ज़रूरत है। हम जब कहते हैं कि ठीक है हमारे बच्चे ने नंबर लाए, ठीक है ये रोबोटिक्स, ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, मगर ये सारी चीज़ें हमारे लिए, क्योंकि हाँ, दुनिया में जब हम आगे जाना चाहते हैं तो हमें ठीक है, हमें एम्ब्रेस तो करनी चाहिए टेक्नोलॉजी को, लेकिन वो टेक्नोलॉजी नहीं बनना चाहिए, टेक्नोलॉजी को यूज़ करना आना चाहिए, वो मस्ट है, लेकिन फ्यूचर जो है टेक्नोलॉजी से बड़ा फ्यूचर हमारे अपने इसमें है, जो हमारे पास सलाहियतें रब ने दी हैं उनको, ताकि हम लीड करें आगे दुनिया को। हम लीडरशिप स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स, ये क्रिएटिविटी, ये चीज़ें नर्चर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। एथिक्स, मॉरल वैल्यूज़, ये सारी चीज़ें, क्योंकि देखिए आपकी जो एजुकेशन है वो कहीं से कहीं तक आपको पहुंचा सकती है, आपके दरवाजे हर जगह आपके हो, हो सकता है आपने हार्वर्ड से आपने डिग्री ली हो तो दरवाजे तो खुलेंगे, लेकिन ये आपके एथिक्स और मॉरलिटी है जो आपको हमेशा के लिए वो दरवाजे खोल के रखेगी। तो ये सारी चीज़ों पे गोल सेटिंग्स बच्चों को सिखाया जाए, पॉजिटिव एटीट्यूड ये सिखाया जा सकता है through I S P D, intellectual, social and personality development programs. आज आप मुझे दे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए Good Morning J&K.
बहुत शुक्रिया डॉक्टर तारिक मरगूब साहब। और मुझे नहीं लगता कि हमारी गुफ्तगू का इससे अच्छा कॉम्प्लीमेंट कुछ हो सकता था कि जो हम बात कर रहे थे गोया यूं एहसास हुआ कि जैसे डॉक्टर तारिक मरगूब सुन रहे थे और उसी गुफ्तगू पे उन्होंने अपने मौजू को जो है बनाया।
हमारी बात सुन रहे थे, बिल्कुल कॉन्टेक्स्ट में।
लेकिन ये जो बात है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स, अब आगे इतने ज़्यादा करियर ऑप्शंस हैं लेकिन हम ही तैयार नहीं हैं,
जी। नहीं है,
नहीं है।
क्योंकि उसमें बुनियादी एक नुक्ता ये है कि हम अभी भी उस एम्प्लॉय माइंडसेट में हैं, हम उस एंटरप्रेन्योरल माइंडसेट में नहीं हैं।
कन्वेंशनल, हाँ।
तो ये कितना ज़रूरी है कि जो हमारे काउंसलर्स हैं, जो हमारे मेंटर्स हैं, वो हमारे बच्चों में एंटरप्रेन्योरशिप का एक जज्बा इन्फ्यूज़ करें, इन्वोक करें, ताकि वो कल को सिर्फ इसलिए न पढ़ाई मुकम्मल करें कि हम एक अच्छी सी जॉब सिक्योर कर लें, बल्कि वो इसलिए पढ़ें कि हम कुछ अपनी सोसाइटी को कंट्रीब्यूट करें, अपने ही लिए नहीं, साथ में अपने साथ और बीस लोगों के लिए रोज़गार के मौके जनरेट कर सकें,
हम्म। और भी लोग,
जनरेट कर सकें। बिल्कुल, बहुत बहुत ज़रूरी है। और इसमें जो है अक्सर हमारे पास जो लोग आते हैं, पेरेंट्स आते हैं काउंसलिंग के लिए, बच्चों को लाते हैं, अक्सर और बेशतर वो यही पूछते हैं, जब हम किसी करियर की बात करते हैं तो बोलते हैं इसमें कितना स्कोप है गवर्नमेंट जॉब का, तो आगे चल के जॉब अपॉर्चुनिटीज कितनी है, वो भी गवर्नमेंट सेक्टर में।
हाँ, इसका क्या आगे
गवर्नमेंट सेक्टर में।
तो ये वो ये नहीं कहते कि प्राइवेट सेक्टर में इसमें कितना रोल है, इसमें कितना स्कोप है।
जी जी।
तो ये एक माइंडसेट बन चुका है लोगों का कि हम सिर्फ गवर्नमेंट जॉब के ही इर्द गिर्द हम घूमते हैं और हम इसलिए नहीं पढ़ते।
हम पढ़ने के लिए नहीं पढ़ते।
देखिए, करियर काउंसलिंग जो है उसमें जब कोई जॉब सिलेक्शन करनी होती है या करियर सिलेक्शन करनी होती है, स्ट्रीम की सिलेक्शन करनी होती है, वो हम इस एंगल से करते हैं कि उस बच्चे का जो है इनर कॉलिंग हो और और उस बच्चे वो अपना एक credible ways of means of living उसके लिए क्रिएट कर सकें और साथ ही साथ दूसरों के लिए भी वो
हम्म। सही।
फ़ायदा बख्श साबित हो।
वेज ऑफ लिविंग फ़ायदा बख्श साबित हो। तो उसमें ये ये ज़रूरी हम ये, ये नहीं देखते हैं कि उसमें गवर्नमेंट स्कोप कितना है, गवर्नमेंट जॉब का स्कोप कितना है।
जी।
अब देखिए, इन्होंने जो तारिक साहब ने बहुत मुफीद बातें कही, बहुत ही सबक आमोज बातें कही। तो इसमें जो industry 4.0, we are going through the fourth industrial revolution.
हम्म।
हम्म, बिल्कुल।
अभी तक चार इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुए हैं।
जी।
1765 में कोल, गैस, स्टीम इंजन की वजह से पहला इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ।
हम्म।
फिर उसके 100 साल बाद 1870 में इलेक्ट्रिसिटी से दूसरा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ। फिर उसके और 100 साल बाद 1970 में जो इलेक्ट्रॉनिक्स और ऑटोमेशन और
हम्म।
मशीन का।
कंप्यूटर्स की वजह से तीसरा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ और चौथा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन साल 2000 में कंप्यूटर्स की वजह से और ऑटोमेशन की वजह से और साइबर सिस्टम्स की वजह से हुआ।
हम्म।
तो इसके बाद हम now we are moving towards industry 5.0 which be somewhere in the middle of this century और
हम्म।
हम्म।
जिसमें ह्यूमन और साइबर इंटरफेस होगा और इंटरमिंगलिंग होगी।
बिल्कुल, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस।
तो हम हमें आपने बिल्कुल सही कहा, we have to prepare our next generation to face the challenges of the upcoming world of this industrial revolution.
hmm. Of this unpredictable
हम्म।
अब ये जो टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, इमर्सिव टेक्नोलॉजीज, डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज हमारी हमारे लिविंग में आ रही है, इंडस्ट्री में, मैन्युफैक्चरिंग में, प्रोडक्शन में, सोसाइटी में।
future. जी। जी।
तो हमें अपने बच्चों को, हमें अपनी नेक्स्ट जनरेशन को उसके लिए तैयार करना है।
बिल्कुल।
जैसे तारिक साहब ने भी कहा कि जो न्यू एज टेक्नोलॉजीज है, चाहे वो रोबोटिक्स हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, क्लाउड कंप्यूटिंग हो, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी हो, डेटा साइंसेज हो, इन बारे इस बारे में बच्चों को एक्सपोजर देना बहुत ज़रूरी है और उनको तैयार करना कि आगे चल के इसमें देखिए एक if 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 statistics are anything to go by, by the year two zero twenty six so uh, we are going to lose some 85 million jobs
सही बात। डेटा साइंस हो। हम्म। हम्म। Jobs.
Exactly.
worldwide because of this digital
Hmm.
Hmm.
transformation, because of these immersive technologies.
And
But at the, there is nothing to be despair, uh, despair about, because at the same time 97 new million
new jobs, million jobs.
New opportunities will be
new jobs will be created.
बिल्कुल।
तो ज़रूरत यह है कि आप देखिए 85 मिलियन जॉब्स वो चले जाएंगे जिनकी ज़रूरत नहीं है,
created.
हम्म।
लेकिन 97 मिलियन जॉब्स वो आएंगे जिनकी ज़रूरत है।
हम्म।
तो अब हमें अपने हमें उसके लिए अपने बच्चों को तैयार करना है, अपनी नेक्स्ट जनरेशन को
है, हमें उनके लिए तैयार रहना। हम्म, सही बात।
हम्म।
उसके लिए प्रिपेयर करना है, उनको उस तरह की तालीम देनी है, ट्रेनिंग देनी है, सलाहियतें देनी है।
बिल्कुल।
आपने बहुत सही कहा कि बच्चों को तैयार करना है एंटरप्रेन्योरशिप के लिए,
हाँ हाँ।
हम्म।
इनोवेशन के लिए, इंक्यूबेशन के लिए।
हम्म। क्रिएटिविटी।
इसमें हमारे जो हमारी जो यहाँ की जो गवर्नमेंट है, ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर श्री मनोज सिन्हा जी, उनका हर वक्त इस बात पे जोर रहा है, अपने आवाम की आवाज़ के हर प्रोग्राम, हर एपिसोड में इस बात पे वो जोर देते हैं। और हमारी यूनिवर्सिटी में भी हमारी जो honourable vice chancellor professor Nilofar Khan ma'am है, उनका भी काफ़ी इस पे जोर रहा है कि न्यू एज टेक्नोलॉजीज और जो new skills, new mindsets, new competencies,
हम्म। वो
हम्म।
new abilities, बच्चों में कैपेसिटी बिल्डिंग हो, प्रोफेशनल डेवलपमेंट हो, इस बात पे काफ़ी जोर है ताकि बच्चे जो है वो सेल्फ रिलायंट हो,
हम्म। हम्म।
हम्म।
आत्मनिर्भर हो, वो अपने पैरों पे खड़े हो
बिल्कुल।
खुद कफील हो।
जाएं, खुद कफील हो और अपने साथ साथ दूसरे बच्चों को भी, उनके लिए भी, दूसरों के लिए भी रोजगार जनरेट करें।
हम्म। बच्चों को भी।
जी।
तो एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा इसमें फोकस है, एम्फेसिस है और हमें अपनी नेक्स्ट जनरेशन को इस बात के लिए तैयार करना है कि वो खुद कफील हो, ज़्यादा गवर्नमेंट जॉब्स पे उनका इन्हिसार ना हो और जो जो फास्ट चेंजिंग वर्ल्ड है उसके साथ अपनी पेस को मेंटेन करें।
हम्म। हम्म।
जो ग्लोबल डिमांड्स हैं, चैलेंजेस हैं जॉब मार्केट्स के, उसके साथ हम अपने आप को मैच करें।
तकाजे हैं उनको पूरा करें। हम्म।
बिल्कुल, और we have to be future ready. Doctor साहब, हम ऑलमोस्ट प्रोग्राम के इख्तिताम तक पहुंच रहे हैं। जब हम करियर काउंसलिंग की बात कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि या ये मैसेज भी आपकी तरफ से जाए कि खाली बच्चों की काउंसलिंग नहीं करनी है, कहीं ना कहीं हमें जाके पेरेंट्स की भी काउंसलिंग करनी है?
जी बिल्कुल, बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने कही, क्योंकि जो पेरेंट्स है वही बच्चों को जो है फोर्स करते हैं, प्रेशराइज करते हैं कि
हम्म।
हम्म
आपको इस स्ट्रीम में जाना है, इतने मार्क्स लाने हैं, फर्स्ट पोजीशन लानी है।
जी जी जी। हम्म। हम्म।
हर कोई बच्चा फर्स्ट पोजीशन तो नहीं ला सकता, तो बच्चों में फिर स्ट्रेसेस होते हैं, एंग्जाइटीज होती हैं, उनमें फिर जो है साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स होते हैं।
जी जी। हम्म। सही बात।
तो और ड्रग एडिक्शन का भी वही एक मेजर उसमें काफ़ी अमल दखल है कि जो बच्चा बहुत प्रेशराइज्ड फील करता है, एंक्शियस फील करता है, एक फ्री लाइफ नहीं गुजार पाता और अपनी मर्जी के हिसाब से अपना करियर चूज नहीं कर पाता, अपनी ज़िंदगी नहीं जी पाता,
हाँ, जब बच्चा पर्टर्ब्ड फील करता है, एंग्शियस फील, हम्म,
हम्म
तो उसके वो वो भी स्ट्रेस का शिकार होता है, एंग्जाइटी का शिकार होता है।
नताइज वही फिर निकलते हैं। जी
तो इसीलिए जो टीचर्स, जो ओरिएंटेशन है पेरेंट्स की,
जी,
हम्म
वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
बहुत ज़रूरी है।
okay
पेरेंट्स की ओरिएंटेशन, टीचर्स की ओरिएंटेशन। अगर देखिए अभी हमारे पास हर स्कूल, हर कॉलेज में साइकोलॉजिकल काउंसलर्स नहीं है, करियर काउंसलर्स नहीं है।
हम्म हम्म।
इवन हमारा जो सेंटर है, we have 66 teachers who have been assigned the job of career counseling in their own respective departments.
Career counsel, hmm
okay
We are telling them to prepare placement brochures for placement of their students. We are telling them to career uh, guide the career, you know, give the career guidance to their students.
career guidance
तो उनको उस रोल में अभी आना है, उनको ओरिएंटेशन होनी है। हमने उनके वर्कशॉप्स भी करवाए, ऑनलाइन भी, ऑफलाइन भी, ताकि वो इस जॉब के लिए रेडी हों और इस इसको खुश असलूबी से अंजाम दे सकें।
जी, फिट हूँ। हमारे पास प्रोफेसर साहब एक दो मिनट हैं आखिर की, क्योंकि आपने ये कहा कि आप कोचिंग कराते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। हमारे सभी नाजरीन देख रहे होंगे, इसमें वो बच्चे भी देख रहे होंगे जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। तो हमें बताइए कि ये कोचिंग के बैचेस कब स्टार्ट होते हैं और इसमें दाखिले का प्रोसीजर क्या है?
जी, हर साल हम ये कोचिंग करवाते हैं डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, जैसे I A S, K S, NEET, J double E, NET, J R F.
हम्म।
पिछले साल बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हमने बच्चों को कोचिंग की आई ए एस और जे के एस के लिए, जिसकी फंडिंग सेंट्रल वक्फ काउंसिल ने की थी।
जी जी। हम्म।
इस साल भी हमने बिल्कुल फ्री कोचिंग दी बच्चों को, जिसकी फंडिंग फाइनेंशियल असिस्टेंस हमें दी मिशन यूथ जे एंड के ने,
okay
हम्म।
और बच्चों को एक पैसा भी खर्च नहीं करना पड़ा, कोर्स मटेरियल सारा कुछ फ्री।
हम्म।
और उसका लगभग बीस बच्चों ने प्रीलिम्स क्वालिफाई भी किया, उनमें से कुछ अब आगे मेंस के लिए
माशाल्लाह
mains का
तैयारी कर रहे हैं।
माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात।
और इसी तरह से जे डबल ई में हमारे आठ बच्चों ने मेंस क्वालिफाई किया।
जी।
तो आ, कामयाबी मिल रही है, लेकिन हमारे पास एक रेजिडेंशियल फैसिलिटी होनी चाहिए, जिसके लिए मिशन यूथ ने हमें प्लेज किया है कि they will give us financial assistance, ताकि बच्चे वहीं बैठ के पढ़ाई कर
okay पढ़ाई करें
हाँ,
सके और
ज़्यादा करें
और दूर दराज इलाकों से अगर आए तो उन्हें अकोमोडेशन भी मिले।
उसके लिए दूर दराज से जो आते हैं उनका आने जाने में वक्त ज़ाया ना हो और पूरी वो अपनी कंसंट्रेशन वो तालीम तालीम में
हम्म।
जी
लगा पाएँ। तो ये हर साल जो है अक्टूबर नवंबर के आसपास हम एडमिशन करवाते हैं
अच्छा।
जी।
और अगर इस बार तो मिशन यूथ J&K वालों ने खुद एडमिशन किया था, उन्होंने ही हमें बैच भेजा था और ये जो है सिलसिला हर साल चलता रहता है।
हम्म। हम्म।
हाँ हाँ कुछ एक कोर्सेज के लिए हम कुछ नॉमिनल फीस भी चार्ज करते हैं, लेकिन वो no profit no loss basis पे होता है।
जी।
हम्म।
हमारा एक कमर्शियल वेंचर नहीं है, हमारा मकसद पैसे कमाने का नहीं है, हमारा मकसद सर्विस देने का है। जिस तरह एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल पेशेंट्स को सर्विस देता है, बिल्कुल उसी तरह हम उन बच्चों को सर्विस देते हैं जो अंडर प्रिविलेज होते हैं, lower strata of the society से ताल्लुक रखते हैं, जो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, तो वो सर्विसेज भी हम अपने सेंटर पे देते हैं बच्चों को।
जी। वैसे ही आपका इदारा भी। जी। जी। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर इसहाक साहब, आप हमारे प्रोग्राम में आए और इतनी मुफीद जानकारी करियर काउंसलिंग के हवाले से और ये जो कोचिंग्स आप कराते हैं, आपने जो एम ओ यूज़ साइन किए हैं, आ, बहुत सारी पेशरफ्त हो रही है।
हम्म।
आपकी मनसूबाबंदी जो है अल्लाह ताला उसको आप आपको उसमें कामयाबी अता करे और इसी तरह से आप सर्व करते रहें ताकि हमारे बच्चे भी जो हैं सही रास्तों पे गामज़न हों और तरक्की के मंजिलों को छुएँ।
आमीन। आमीन।
इंशाअल्लाह, शुक्रिया बहुत बहुत।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया आप प्रोग्राम में।
शुक्रिया।
नाज़रीन मोहतरम, यही बात सामने आती है कि ये जो सारा करियर काउंसलिंग का ये जो पूरा डोमेन है, इसमें एक यही बात है कि हम अपने आप को पहचानें, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, सेल्फ रियलाइजेशन कि हम में क्या सलाहियतें हैं, हमारी कमियां क्या हैं, हमारी मजबूत पक्ष क्या है और उसी के अकॉर्डिंग हम मेहनत करें और अपने लिए एक अच्छे करियर का इंतखाब करें।
बिल्कुल। इंतखाब करें।
आज मुझे और माजिद को इजाज़त दीजिए, आज के लिए बस इतना ही। आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, हमारी दीगर नशरियात का लुत्फ़ लीजिए, बिलखुसूस इस प्रोग्राम को प्यार और मोहब्बत से नवाजते रहिए जिसका नाम है Good Morning J&K।
Good morning J and K.